Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 13। Find the smallest number by which 1152 must be divided so that it becomes a perfect square. Also find the number whose square is the resulting number. तो क्या करना है कि आपको वो स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना है, स्मॉलेस्ट नंबर बाय विच 1152 क्या है, इसको डिवाइड करने पर perfect square बन जाए। और जब डिवाइड करने पर जब perfect square बन जाता है, ठीक है, तो जो नंबर मिलेगा, जो नंबर मिलेगा वो square किसका है ये भी निकालना है। Find the number whose square is the resulting number. तो चलिए हम लोग यहाँ पर पहले सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर करना क्या होगा कि पहले हमें ये पता करना पड़ेगा कि ये perfect square नहीं है तो क्यों नहीं है, मतलब कि इसका जो एक कॉमन फैक्टर ऐसा होगा जिसका पेयर नहीं बन पाएगा, इस कारण से ये perfect square नहीं है। इसीलिए उस कॉमन फैक्टर को डिवाइड करना पड़ेगा इसमें से, डिवाइडेड है ना, वही स्मॉलेस्ट नंबर को डिवाइड करना होता है इसमें से कि वह जो है perfect square बन जाए। तो पहले हमें करना क्या होगा कि इसको फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो वी हैव, पहले फैक्टराइज कर लेते हैं 1152। तो पहले हम करेंगे यहाँ पर 2 से, 2 5 जा 10, 1 बचा 15 हो गया, 2 7 जा 14, 1 12 हो गया, 2 6 जा 12। अब यहाँ पर ये कटेगा 3 से, 3 1 जा 3, 2 बचा 27, 3 9 जा 27, 3 2 जा 6। अब यहाँ पर 3 से ये फिर से कैंसिल होगा यहाँ पर, और 3 6 जा 18 एंड 3 4 जा 12। अब पता है 64 किससे होता है, 8 8 जा 64, 8 1 जा 8। ओके, तो यहाँ पर ये जो नंबर आ गया, फैक्टराइजेशन क्या हो गया इसका 1152। इसका जो फैक्टराइजेशन हो गया है वो ये हो गया है कि 2 इंटू ये जो 8 लिखा हुआ है पहले मैंने, तो इसको 8 को फैक्टराइज कर देते हैं तो 8 हो जाएगा 2 इंटू 2 इंटू 2, और ये, ये वाला जो 8 है इसको भी फैक्टराइज कर देते हैं तो 2 इंटू 2 इंटू 2, उसके बाद से ये 3 3 बीच में मिला हुआ है तो इंटू 3 इंटू 3 हो जाएगा। अब यहाँ देखते हैं पेयर बन रहा है किसका किसका। देखिए यहाँ पेयर बन रहा है, यहाँ बन गया, यहाँ बन गया, एक 2 बच गया बस, और यहाँ पे 3 का पेयर बन गया। तो यहाँ जो 2 का पेयर नहीं बन पाया है, यही एक, यही स्मॉलेस्ट नंबर है, वही वो स्मॉलेस्ट नंबर है जिसको हमें डिवाइड करना होगा इसमें से। यदि हम डिवाइड कर देंगे तो ये नंबर हट जाएगा और उसके बाद से सारे नंबर्स पेयर में हो जाएंगे और तब जाकर के ये नंबर जो है perfect square बन जाएगा। तो क्लियरली यहाँ पर लिख लेते हैं, clearly 2 is not in pair, एक जो है 2 पेयर में नहीं है, और यही आपका आंसर ये भी है, ठीक है, 2 जो है पेयर में नहीं है, सो Dividing by two, dividing by two on both sides. यदि दोनों साइड्स में हम डिवाइड करेंगे टू से तो क्या मिलेगा, देखिए वन वन फाइव टू में, सॉरी, में डिवाइड करेंगे टू से तो यहाँ मिल जाएगा इतना बराबर, यहाँ भी डिवाइड करेंगे तो two multiplied by two into two multiplied by two into two multiplied by two into two into three into three, और इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे टू से, यहाँ पर डिवाइड करेंगे तो मिलेगा हमें वो नंबर, क्या मिलेगा, टू फाइव जा टेन एंड टू सेवन जा फोर्टीन एंड टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स मिल जाएगा। और यहाँ पे कटाएंगे तो क्या मिल जाएगा, टू से ये कट जाएगा, तो यहाँ पर अब पेयर बन गया, देखिए सबका यहाँ, यहाँ पर यहाँ बन गया, यहाँ बन गया, सबका पेयर बन चुका है। तो इन सभी को हम स्क्वायर के फॉर्म में लिख लेते हैं। तो पहले हम स्क्वायर फॉर्म लिखने के लिए क्या करेंगे, सब में से एक एक निकालेंगे, पेयर में से एक नंबर ले लेंगे। जैसे यहाँ पे टू जो है दो बार है, एक ले लिया हमने, यहाँ पर दो है, एक बार दो ले लिया हमने, यहाँ पर फिर एक टू ले लीजिए, यहाँ पे एक थ्री ले लीजिए, और इसका क्या कर लीजिए, स्क्वायर कर लीजिए, क्योंकि स्क्वायर करेंगे तभी पता चलेगा कि किस, कौन सा नंबर यहाँ पे आ रहा है। देखिए थ्री टू जा फोर हो जाएगा, फोर टू जा एट हो जाएगा, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का स्क्वायर मीन्स यहाँ पे पता चल गया कि जो न्यू नंबर बन रही है, ये जो न्यू नंबर बना हुआ है, ये न्यू नंबर जो है ट्वेंटी फोर का स्क्वायर है। और वही पूछा है कि फाइंड द नंबर, वह नंबर बताइए, वह नंबर बताइए जिसका स्क्वायर, माने कि वह नंबर बताइए, मतलब ये बताना है जिसका स्क्वायर, माने ट्वेंटी फोर का स्क्वायर, जिसका स्क्वायर फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स है, is the resulting number. Resulting number क्या है, यही है। तो इसका मतलब यहाँ पे लिख लेंगे कि hence, hence the resulting number, resulting number means five hundred seventy six is the square of, is the square of twenty four. तो ये आपका आंसर हो गया, ट्वेंटी फोर एक आंसर हो गया। और यहाँ पर जो टू है ये भी एक आंसर है, क्योंकि यही फाइंड द स्मॉलेस्ट नंबर, ये भी निकालना था ना, find the smallest number by which this number must be divided so that it becomes a perfect square number. तो हमारा टू हमारा जो है एक ऐसा नंबर है, तो टू और ट्वेंटी फोर ये हमारे आंसर हो गया इस क्वेश्चन के। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो thank you so much for watching. Comment box में जरूर कुछ कमेंट करिए और लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much, bye.